बच्टों जैहिंद स्वागा था आप सभी का गणित की कक्षा में आज हम पढ़ेंगे करक्ष आठवी के गणित में अध्याय चौदा छे त्रिमिती भाग एक और इसमें हम देखेंगे प्रश्णावली चौदा जसमलाव एक लेकिन चौदा जसमलाव एक देखने से पहले ह हम समांतर चेतुर्भूच के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं आप देख रहेंगे साकृति को एक कौन साकृति हैं समांतर चेतुर्भूच की तो पहले हम समांतर चेतुर्भूच के बारे में समझते हैं उसके बाद फिर हम आगे बात करेंगे यह देखिए आपको पहला प्रास्ण दिया हुआ है समांतर चे दुर्भूत का छेत्र फल ज्याद कीजिए जब आधार बराबर 15 cm हो और शीर से लंब बराबर 10 cm हो हम इस प्रकार से एक समांतर चे दुर्भूत बना लेंगे देखिए आधार A से B की जो लंबाई है 15 cm है और सीर्ष दी से आधार A B पर डाला गया जो लंब है सीर्ष लंब कितना है 10 cm तो हम जानते हैं हल यहाँ पर करेंगे हल समांतर चे दुर्भूत का छेत्र फल बराबर क्या होता है आधार गुना उचाई उचाई का मतलब है यहाँ पर सीर्ष लंब यह सीर्ष लंब जो डला हुआ यहाँ पर वो तो उचाई कितना है 10 cm आधार कितना है 15 cm तो 15 गुना 10 बराबर यह हो जाएगा 150 वर्ग सेंटिमीटर इस प्रकार से बस इतना ही काम करना है आपको आधार दिया रहेगा श्रीसलम दिया रहेगा यदि आपको समांतर चे दुर्भूत का छेत्र फल दिया है तब आप और इसमें से कोई एक मान दिया हुआ है उचाई उचाई या आधार तब आप क्या करेंगे ऐसे ही लिखेंगे और इसको इधर आप पक्षांतर करके तिरियाग बुना करके उसको हल करेंगे आए देखते हैं प्रसक्रमांग 2 यह प्रसक्रमांग 2 है इसमें लिखा हुआ है उस समांतर चे दुर्भूच का छेत्र फल ज्याद कीजिए जिसका आधार 26.5 cm तथा शीर सलम 7 cm दिया हुआ है तो सबसे पहले हम लिख लेंगे दिया है आधार बराबर 26.5 cm शीर सलम यानि कि उचाई बराबर आपको दिया हुआ है 7 cm तब क्या होगा समांतर चे दुर्भूच का छेत्र फल समांतर चे दुर्भूच का छेत्र फल बराबर आधार गुना उचाई यह हम लिख लेंगे आधार कितना दिया है आपको 26.5 cm गुना उचाई कितना दिया है आपको साथ सेंटिमीटर चली गुना किजिए चली आपस फिर गुना करते हैं 275 35 का 5 हासिल 3 फिर 7 तो गुना करेंगे 6 से 463 45 का 5 हासिल 4 और 7 दुनी 14 14 14 18 यहां दर्सम्वलव एकंग के बार लगा हुआ इसलिए यहां दर्सम्वलव एकंग के बार लगेगा यहां आगे वर्ग सेंटिमीटर इस प्रकार से 185 वर्ग सेंटिमीटर प्रस्क्रमांग 2 का उत्तर होगा आई यह प्रस्क्रमांग 3 देखते हैं इसमें लिखा हुआ उस समांतर चतुर्भूच का आधार ज्याद कीजिए जिसका 6 रफल 390 वर्ग सेंटिमीटर तथा शीर सलम 26 सेंटिमीटर हो तुछे पहले लिखेते ही क्या दिया हुआ है आधार आपको ज्याद करना है शीर सलम दिया हुआ 26 सेंटिमीटर छेत्र फल आपको दिया हुआ है 390 वर्ग सेंटिमीटर आप जानते हैं क्या जानते हैं समांतर चतुर्भूच का 6 रफल बराबर क्या होता है अधार गुना ऊचाई अधार गुना ऊच्वा सेंटिमीटर जह गलते हैं हांतर जो जो दिया है मा रग देते हैं आपको 86 आप देते हैं अपको 26 भीच लिख देंगे यहाँ पर अब यह 26 इसज़ा नीचेigram के आएगा हम लिख सकते हैं बी बराबर 390 बटे 26 अब इसको कटा देते हैं तेरा से कटेगा तेरा दूनी 26 हो तेरा तिया 49 से बराबर कितना आ गया 30 बटे दो या इसको हम हल करेंगे तो बी बराबर आएगा 2 से काटेंगे 2 अभी 15 बार में कटेगा 15 सेंटिमीटर इस प्रकार से हम आगे के लिखेंगे आताहा उस समांतर दुर्भूत का आधार होगा 15 सेंटिमीटर तो इस प्रकार से आप इस प्रस्णवली के सभी सवालों को हल करेंगे उम्मीद करता हूँ कि प्रस्णवली आपसे आसानी से बनेगा मिलेंगे अगले प्रस्णवली में तब तक के लिए आप सभी को जैहिन अजय करें तो अवाँ झालों के सब्सक्राइब करता हूँ